ले जनाब अब स्टार्ट करते हैं मैट्रिक्स के डिफरेंट किसम के जो फॉर्मूले हैं और किस तरीके से मैट्रिक्स को हम डील करते हैं और मैट्रिक्स बिसिकली हमें किस तरीके से हलफुल साबित होते हैं स्क्रीन आपके सामने मैंने आपको पहले भी बताया कि मैट्रिक्स जो है ये एक ट्रांस्फॉर्मेशन है और ट्रांस्फॉर्मेशन होती है अवे टू मूव इन स्पेस स्पेस कौन सी हमारी वेक्टर स्पेस सही है अब जो मैंने ट्रांस्फॉर्मेशन की बात की मैंने आपको टू डिमेंशनल बताई कि आपके पास अगर इस तरीके से दो वेक्टर हों तो किस तरीके से उन्हें आप ट्रांस्फॉर्म कर सकते हैं transformations होती है लेकिन अगर आपकी linear independence है ना तो इसके उपर transformation का कोई इतना खास फरक नहीं पड़ेगा reason क्या है कि आपका i and j vector हमेशा आपको linear dependence जो है वो देगा so इस बात का आपने ख्यार रखने है कि whenever you are doing some transformation you have to do it in real coordinate space of two dimensional plane ठीक है linear independence को देखते हुए यानि कि linearly depend नहीं होने चाहिए second चीज जब हम transformation को पढ़ते है so उस पे हमें और भी काफी जो questions हैं वो आते हैं मिसाल के तोर पे एक मैं मिसाल देता हूँ आपको मिसाल ये है कि मैंने आपको दो किसम की transformations बढ़ाई दो किसम की transformation में पहली transformation थी आपकी 90 degree rotation की sorry not see rotation clockwise यानि कि जब मैं positive लिख रहा हूँ तो ये basically 90 degree rotation है ठीक है और दूसरी transformation थी आपके पास shear transformation अब question ये है कि मेरे पास एक vector मुझूद है जिसकी value है 3 and 4 मैं चाहता हूँ कि पहले इस पे shear transformation अपलाई हो और फिर इसके ऊपर आपके पास जो 90 degree rotation वाली transformation है वो apply हो यानि कि 90 degree rotation वाली ठीक है सो हमारे पास basically दो transformation होगी एक पहली ये और दूसरी ये ठीक है अब एक तरीका कार तो ये है कि हम बारी बारी इन दोनों को apply कर दें यानि कि पहले हम इस पे कर दें shear वाली apply और दूसरी फिर 90 rotation वाली कर दें सो मिसाल के तोर पे हम करना क्या चाह रहे हैं हम ये चाह रहे हैं कि हमारे पास एक vector है 3 by 4 का which shows something like this इसको हम rotate करके 90 degree rotate करके हम इसको shear में लेके जाना चाहते हैं यानि कि इस तरीके से जो हमारे पास shear transformation थी तो हम हमारे पास जब भी दो transformation आती हैं तो हम इसको कहते हैं composition of transformation या composition of two transformations और हम ये देखना चाते हैं कि दो transformations के बाद वो vector कहां पर जाता है जिसकी value है 3 and 4 ठीक है तो हमने क्या करना है जो हमारे पास दो transformations हैं उन दोनों के coordinate लिख लेने ठीक है पहला जो हमारे पास है अगर हम shear transform देखें तो वो इस तरीके से i और j हमारे पास आता है 90 degree पे i यहां पे आ जाता है j हमारा यहां पे आ जाता है ठीक है तो अगर गौर करें इस पे तो separately अगर देखा जाए तो i hat की value हमारे पास है 10 और j hat की shear में हमारे पास है जनाब 11 ठीक है इसी तरीके से हमारे पास अगर यहां पे देखी जाए i hat की value हमारे पास है 0-1 और j hat की हमारे पास 10 अब यह हमारे पास दो मैट्रिक्स आगे हैं separately सो हमारे पास जो वेक्टर है वो है 3, 4 का ठीक है और दो हमारे पास मैट्रिक्स है एक हमारे पास M1 यानिके मैट्रिक्स 1 है जिसकी वैल्यू है 1, 0, 1, 1 जो है shear transformation फिर हमारे पास दूसरा वैक्टर है which is 90 degree rotation इसको बोलते है M2 और इसकी value है 0, minus 1 and 1, 0 अब हम क्या करते हैं या तो बारी-बारी दोनों इस पे लगा दें वो भी यही scene है लेकिन हमारे पास एक और scene होता है वो क्या है कि हम मैट्रिक्स को मल्टिप्लाई कर दें यानि के इन दोनों मैट्रिक्स को हम मल्टिप्लाई करें ठीक है हम मैट्रिक्स को मल्टिप्लाई करें और मैट्रिक्स को मल्टिप्लाई करने का तरीका कार क्या होगा we will see now so हमने पहले यह देखना है कि पहले कौन सी हमारे पास जो चीज है वो apply होनी है M1 या M2 so it depends on us के पहले हमने shear apply करना है या बाद में करना है and then we will see कि यह किस तरीके से होता है so basically हम इन दोनों को multiply करके composition matrix एक बनाएंगे so usually क्या होगा इन दोनों को multiply करके हमारे पास एक और matrix आएगा उससे फिर 3 by 4 को हम multiply करेंगे vector को और वो हमें answer दे देगा so इसको बोलते है matrix multiplication और जब हमारे पास composition of two transformations जब भी आती है then we can actually apply matrix जो multiplication है और matrix multiplication बहुत असान है आपने क्या करना है अपने पास M1 जो है multiplied by M2 करना है ठीक है so होगा क्या कि यहाँ पे आपने M1 की value लिखनी है और मेरे पास जो 1 1 0 1 ये मेरे पास है जनाब M1 यानि के shear transformation मेरे पास आ गई और M2 मेरे पास क्या है M2 है मेरे पास 0, minus 1 and 1 0 0, minus 1, 1 and 0 इसको multiply करना है अगर आप गौर करें तो matrix multiplication के अंदर हमने उर्दू की तरह जैसे हम लिखते हैं न हमने वैसे जाना है यानि के right to left यानि के हमने सबसे पहले ये देखना है के जब ये transformation apply हुई तो हमारे coordinate ये वाले होगे यानि के ये transformed i hat है ये transformed j hat है ठीक है? तो हमने right to left जाना है अब हमने 0,1 को इस सारे के साथ multiply करना है और फिर हमने 1,0 को इस सारे के साथ करना है तो let's see इसको हम कैसे लिखेंगे और हमारे पास जो answer आएगा वो हम यहाँ पे put in कर देंगे let's do it now हमने पहला काम क्या करना है? हमने m1 को i hat के साथ multiply करना है तो इसको literally मैं लिखता हूँ i hat multiplied by m1 और इसको कैसे लिखा जाता है आपने 0 को multiply करना है पहली कॉलम के साथ यानि के ये वाली चीज़ के साथ और फिर plus का sign लगाते हैं आप जैसे usual multiply करते हैं minus 1 को फिर आपने करना है 1,1 के साथ तो ये आपके पास answer आएगा 0,0 plus minus 1 and minus 1 तो ये आपके पास at the end आजाएगा minus 1, minus 1 ये आपके पास आगया minus 1, minus 1 आपने ऐसे उठा के ये यहाँ पर लिखते हैं ठीक है अब चलते हैं j hat multiplied by matrix number 2 हमने क्या करना है 1 into 1,0 plus 0 into 1,1 ये हमारे पास आएगा जनाब 1 and 0 जो हम कल से multiplication कर रहे हैं वो ही चीज़ है vector matrix multiplication जैसे हमने की थी ये basically vector vector multiplication की थी ये वो ही चीज़ चल रही है और यहाँ पर हम करेंगे 0,0 ये हमारे पास आएगा 1 plus 0,1 and 0 ये हमारे पास आता है 1 and 0 इसका मतलब ये हुआ के composition transformation ये जो हमारे पास आई है green color के अंदर if we write this transformation this is a composition of shear plus 90 degree rotation C मैं लिख देता हूँ sorry shear plus 90 degree rotation ये वाली हमारे पास composition है right तो हम इसको जब एक कोई apply करेंगे ना तो वो vector automatically वहाँ पे apply हो जाएगा अब हम इस composition को जो है apply करके real life में देखते हैं के vector के साथ क्या होता है for example मैं यहाँ पे ये वाली चीज ड्रॉ करता हूँ हमारे पास जो vector है that is 3 by 4 3 by 4 तो मैंने 3 इस side पे जाने है और 4 उपर ये हमारे पास vector है अब इस पे जब 90 degree rotation अपलाई होती है और shear अपलाई होता है तो इसका ये हाल होता है minus 1, minus 1, 1 and 0 तो मैं उसको पहले resolve करता हूँ फिर हम देखते हैं कि 3 by 4 multiplied by minus 1 minus 1, 1 and 0 इसको अगर हम देखें तो हम किस तरीके से resolve कर पाएंगे 3 into minus 1, minus 1 और plus 4 into 1, 0 तो at the end हमारे पास आता है minus 3, minus 3 plus 4 and 0 तो ये हमारे पास आएगा minus 3 plus 4 याता है 1 and minus 3 plus 0, minus 3 तो ये हमारे पास आती है जनाफ 1 minus 3 transform होने के बाद transform होने के बाद यही चीज हमारे पास 1 minus 3 हो जाएगी let's do it कि transformation के बाद ये कैसी दिखती है 1 and minus 3 इसका मतलब है 1 हमने ऐसे जाने और minus 3 नीचे को तो ये यहाँ पे आ जाएगी तो हमने 90 degree rotate किया 90 degree rotate का मतलब है कि यह यहाँ पे आ जाएगी और फिर बाद में अगर इसका original coordinate देखे जाते तो यहाँ से ये shear की है इस side पे सही है सो basically वो सुकड के एक में आ गई है so actually it's doable और shear होने के बाद यह हमारे पास कुछ इस तरीका से rotate होके 1 पे आ गई है so हमारे पास जो coordinate बनते हैं 1 minus 3 के this is showing के आपकी shear and 90 degree rotation apply हो गई है ठीक है so इस तरीके से matrix को multiply किया जाता है और आप किसी भी किसम की दो transformations जो हैं वो लगा सकते हैं और यह दो transformations बहुत जरूरी होती हैं समझना and now the questions come question comes दो मेरे questions हैं आपसे और हम देखते हैं कि क्या वो question आप answer कर पाते हैं कि नहीं let's see पहला question है जब हम M1 को M2 के साथ multiply करते हैं क्या यह बराबर है M2 को जब M1 के साथ multiply करेंगे is it true or false question 1 नहीं है हाँ जी इसका answer दीजेगा is it true or false ठीक है क्यूंके मैंने आपको बताया है कि direction matter करती है is it true or false यह आपने देखना है question 1 फिर आता है question 2 question 2 is क्या हमारे पास A, B और C बराबर है A, B और C के मिसाल के तोर पे हमारे पास एक matrix है A, दूसरा है B, तीसरा है C फिर A, फिर B, फिर C वो ही वाला तो अगर हम B, C को पहले multiply कर दें और फिर बाद में C, A के साथ करें या A, B को पहले कर दें फिर C के साथ करें का यह true है या false है true or false true or false क्या है इन मेंसे hopefully आपको समझ आगी होगी question की और अगर आप गौर करें यह basic matrix के अंदर बहुत दफ़ा पूछा जाता है associativity बोलते हैं इसको कि matrix की आपस में association है या associative है के नहीं matrix matrices जो है वो associative है या नहीं मिसाल इसकी यही है कि मेरा जो हाथ है अब गौर कीजेगा पहला वाला जो है वो basically false है क्योंकि आपने direction move करनी होती है और direction move करने से आप i hat और j hat को फिर आगे लेके जाते हैं और अगर आप इसको वैसे भी graphically भी देखेंगे तो पहले वाला false है m1, m2 is not equal to m2, m1 actually ठीक है तो यह बराबर नहीं हो सकते order बहुत matter करते है जब आप matrix को multiply कर रहे होते है दूसरे में हमारे पास यह हमारे पास क्या है यह बिलकुल false है यह वाला false दूसरा हमारे पास है order same है A, B और C अगर order same है तो associativity होगी कि नहीं होगी बिलकुल यह हमारे पास true है reason क्या है मैं भी आपको बताता हूँ गोर कीजएगा हमारे पास 2D plane है मैं अगर अपना हाथ तेजी से यहाँ पे ले जाता हूँ और फिर यहाँ पे ले जाता हूँ तो यह मेरे पास दो rotation होगी ठीक है और उसके बाद मैं सीधा गर लेता हूँ तीन मैंने matrix की transformation apply की पहला मैंने rotate किया पहले फिर दूसरा फिर मैंने हाथ सीधा गर लिया यह ठीक है या मैं पहले हाथ सीधा करूँ फिर नीचे आके rotate करूँ यह ठीक है सो basically आपको भी पता है कि जब M1 और M2 की बात की जाए तो जब मैं पहले rotate करूँगा फिर rotate करूँगा फिर जब मैं हाथ सीधा करूँगा मेरे हाथ की direction different होगी मतलब सही तरीके से वो उसी angle पे नहीं आएगा लेकिन जब मैं पहले हाथ सीधा करूँगा फिर मेरे से rotate नहीं होगा जैदा ठीक है सो इस वज़ा से जो transformation की order है वो matter करता है अब दूसरी बात करते है अगर मैं BC को आपस मैं multiply कर लूँ तेज तेज और A को slow करूँ या मैं AB को तेज तेज multiply करूँ और C को slow करूँ इट ड़सेंट matter ठीक है सो usually transformation में association होती है कहने का मकसद यह है कि अब आप खुद अंदाजा लगाएं कि इसकी application कितनी बड़ी-बड़ी हो सकती है इसकी मिसाल मैं आपको फिर से दे देता हूँ कि अगर कोई बंदा भाग रहा है ठीक है भाग के वो रुक सकता है और रुक के जारी बात है उसकी जो transformation है वो different हो जाएगी जहां से भागता भागता है जब वो रुकेगा तो उसकी transformation different होगी यानि कि उसको अच्छा खासा सांस चड़ा होगा वो ही चीज अगर आप रुक के भाग रहे हैं तो आपको सांस नहीं चड़ा होगा मिसाल के तोर पे जब आप भागना स्टार्ट करते हैं तो आपकी transformation रुकने से भागने की तरफ है तो उसमें जमीन असमान का फरक है अब अगर वो ही transformation भागने से रुकने की तरफ हो तो उसका भी बहुत फरक होगा रीजन क्या है कि भाग के बाद जब बंदा रुकता है तो पसीना आया होता है और सांस चड़ा होता है दूसरी साइड पे जब बंदा भागने लगता है तब आपकी transformation different होती इसका मतलब order बड़ा matter करता है matrix के अंदर और matrix क्या है basically transformation of anything two dimension space हो या three में हो और यहां पे आपके पास associativity होती है यानि कि अगर आप इन दोनों को पहले multiply कर लें फिर a को करें doesn't matter और यहां पे अगर a, b को कर लें फिर c के साथ करें doesn't matter order same रहना चाहिए hopefully अब आपको समझ आगी होगी आप ये वाला जो sequence अगर किसी को लगता है यह true है तो इन दोनों को जरा multiply करके देखिएगा मैं आपको दो vector दे देता हूँ m1 is equal to 1, 2, 3, 4 और m2 is equal to 5, 6, 7 and 8 आप इन दोनों को check करें कि क्या m1 multiplied by m2 equal है m2 multiplied by m1 के तो फिर आप मुझे बताइएगा इसका answer क्या आता है hopefully आपको matrix की multiplication यहां पर समझ आगी होगी और matrix को आइस्ता इस्ता हम सीखते जा रहे हैं और matrix में बहुत ज़्यदा चीज़े हैं जो हमने आइस्ता इस्ता और भी देखनी है and आप से request यही है कि अगर आपने अभी तक like नहीं किया है